हेलो दोस्तों, welcome back to my channel useful products. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपने चेहरे को लाल होने से कैसे बचाएं। चेहरा अगर आप लाल टमाटर हो रहा है आपका, धूप में जाते हो, बहुत ज़्यादा फेस पर Redness की प्रॉब्लम आती है, तो उसको हम कैसे बचाएं, चेहरा लाल होने से कैसे बचाएं, चेहरे पर Redness आने से कैसे बचाएं, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। दोस्तों हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में चेहरा लाल होने से कैसे बचाएं। तो पहले तो आप जान लीजिए कि चेहरा लाल होता कैसे है, तो कैसे होता है ये आप अगर आप जान गए तो वो जानकारी आप रख सकते हो और वो प्रिकॉशंस आप लेंगे और वो गलतियां नहीं करेंगे तो आपका चेहरा बिल्कुल भी लाल नहीं होगा। अदरवाइज आप वो गलतियां करेंगे तो आपका चेहरा लाल होगा। तो मैं आपको बता देता हूं कौन कौन सी गलतियां करने से स्किन पर Redness की प्रॉब्लम आती है। फर्स्ट, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आपके फेस पर Redness आएगी आएगी जब आप धूप में जाओगे या फिर किसी भी मेडिकल रिलेटेड क्रीम्स का या फिर दवाई गोलियाँ का आप यूज़ करोगे। तो दोस्तों बहुत सारी गोलियाँ, दवाई गोली ऐसी भी होती है जिनके कारण ब्लड प्रेशर थोड़ा सा हाई हो जाता है, तो उसके कारण भी सेंसिटिव हमारी स्किन पर Redness की प्रॉब्लम आ जाती है। दूसरी बात, जब आप धूप में जाते हो किसी भी स्टेरॉइड क्रीम को लगा के, तब एक तो Redness की प्रॉब्लम आती है। तो इस दूसरी प्रॉब्लम तो ये होगी। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या करना है। आप दोस्तों धूप में किसी भी क्रीम को मत लगाइए, सिर्फ मॉइस्चराइजर या फिर सनस्क्रीन को आप लगा सकते हो। और आप ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई कीजिए कि नाइट में ही कोई क्रीम लगाएं। और धूप में अगर आप क्रीम का यूज़ कर रहे हो, यानी कि रनिंग पीरियड में यूज़ कर रहे हो क्रीम का, तो आप धूप में जब जाओ तो अपने फेस को ढक सकते हो, फेस पर आप रुमाल बांध सकते हो, स्कार्फ बांध सकते हो, और आजकल मास्क का भी लगाना ज़रूरी है तो आप मास्क भी लगा सकते हो। तीसरी जो चीज़ है दोस्तों, आप एक साथ दो या तीन स्किन वाइटनिंग क्रीम्स को मिक्स करके मत लगाना। बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि एक साथ दो क्रीम का यूज़ कर लेते हैं मिक्स करके। अब यार मैं आपको बताऊं कि यार एक क्रीम का यूज़ करेंगे तो भी आपको वही रिजल्ट मिलेगा, और एक के साथ दो मिलाएंगे तो ऐसा नहीं है कि उसका रिजल्ट दो गुना हो जाएगा, दो गुना नहीं होगा, उल्टा वो रिएक्शन करेगा और उनका रिजल्ट माइनस में और चला जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात? अगर आप समझ गए तो अच्छी बात है, नहीं समझ रहे तो यार मत समझो, आप ऐसे यूज़ करते रहो, अपनी आपकी मर्जी है। लेकिन मेरा सिर्फ यही कहना है कि एक साथ दो या तीन स्किन वाइटनिंग क्रीम्स को मिक्स करके मत लगाओ और एक साथ ही मत लगाओ। बहुत से लोग बोलते हैं कि यार हम रात को कोई स्टेरॉइड क्रीम यूज़ कर लें, दिन में कोई और यूज़ कर लें। भाई ऐसा नहीं करना यार, ऐसा नहीं करना। आप रात में स्टेरॉइड क्रीम का यूज़ कर सकते हो और दिन में मॉइस्चराइजर लगाना ज़रूरी है ही है, क्योंकि स्टेरॉइड क्रीम का यूज़ करते हैं तो स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, और स्किन एक बार ड्राई हो गई तो आपको पता है कि स्किन रूखी रूखी हो जाएगी, तो उसको मॉइस्चर भी करना ज़रूरी है, उसको उसके ऊपर मॉइस्चराइजर भी लगाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है।
तो ये जो गलती आप बिल्कुल भी नहीं करोगे तो आपके चेहरे पर बिल्कुल भी Redness की प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके अलावा और कोई रीजंस नहीं होते हैं जिनके कारण स्किन पर Redness आती है। अदरवाइज जो भी लोग कुछ भी ट्राई नहीं करते, नॉर्मली रहते हैं, उनके फेस पर किसी प्रकार की Redness की प्रॉब्लम नहीं आती है। वीडियो में जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।